इससे पहले मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है Fastboot ROM के ऊपर कि कैसे आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं अपने Redmi Note 8 में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊं कि आप कैसे अपने डिवाइस के लिए Fastboot ROM को download कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि Xiaomi के कुछ वेबसाइट और एप्लीकेशन India में बैन कर दिया गया है, जिसके लिए अगर आप अभी miui 12 के रोम को ऑफिशियली साइट से डायरेक्टली download करना चाहते हैं तो वो download नहीं होता है। तो यही चीज़ के ऊपर आज का ये वीडियो है। तो अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल को भी सेलेक्ट ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। हम यहाँ पे दो साइट लेंगे। पहला जो है miui 12 का अपना ऑफिशियली साइट, जिसके लिए आपको एक VPN connection की भी ज़रूरत होगा। हम यहाँ पे ओपेरा मिनी ब्राउज़र का यूज़ कर रहे हैं जिसमें बाय डिफ़ॉल्ट VPN भी आता है, तो उसे हम यूज़ करेंगे। आप कोई सा भी VPN को यूज़ कर सकते हैं। दूसरा जो वेबसाइट है वो इंडोनेशिया से ऑपरेट किया जाता है। दोनों में ही आपको Fastboot ROM मिल जाएगा, लेकिन सेकेंड वाला में कुछ एडवांटेज है जो मैं आगे बताऊंगा, साथ में डिसएडवांटेज भी आपको देखने मिलेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप कर देना है miui 12। उसके बाद सिंपली देखिए ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं miui 12 लिखा हुआ है, ऊपर में एक वेबसाइट भी दिया गया है। सिंपली यहाँ पे आपको इस तरह से क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपके सामने ये पेज आएगा, ऊपर में कुछ कैटेगरी वगैरह देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं। साथ में यहाँ पे आपको miui 12.5 के ऑफिशियली लिंक भी मिल जाएगा, बट आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे देखिए 403 फॉरबिडन ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यानी कि ये ब्लॉक है due to the security reason. इसके लिए आपको करना क्या है, अगर आप ओपेरा मिनी ब्राउज़र यूज़ करते हैं तो यहाँ पे देखिए एक VPN connection इस तरह से आपको ऑन कर देना। जैसे आप ऑन करेंगे थोड़ा सा ये टाइम लगेगा और कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे जो इसका कलर है इस तरह से चेंज हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे जो रिफ्रेश का बटन है यहाँ पे आपको टैप कर देना है। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली इस तरह से ये लोड हो जाएगा। थोड़ा सा ये टाइम लगेगा क्योंकि VPN connection थोड़ा डिले चलता है, जिसके लिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारा डिवाइस देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं। आपको अपना डिवाइस चॉइस कर लेना है, या तो फिर आप यहाँ पे टॉप से भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरा पास जो डिवाइस है वो Redmi Note 8 है, तो हम यहाँ पे 8 सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका कोई दूसरा डिवाइस है तो आप उसे चॉइस कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सबमिट, थोड़ा सा वेट कीजिएगा और यहाँ पे आपका एक न्यू पेज जो ओपन हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं। अब यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। और ये Fastboot ROM नहीं है, ये स्टेबल रोम है जो कि जिप में आता है। और Fastboot ROM का एक्सटेंशन जो होता है वो TJZ में आता है। उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे फ्लैशिंग गाइड पे क्लिक करना है। न्यू एक विंडो ओपन होगा ऊपर में, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं। थोड़ा सा वेट कीजिए। अब यहाँ पे भी आपको Fastboot ROM देखने नहीं मिलेगा। सिंपली आपको और एक बार Fastboot अपडेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे और एक बार पेज रिफ्रेश होगा। अब यहाँ पे आपको Fastboot ROM का जो डाउनलोड लिंक है वो सभी के सभी यहाँ पे देखने को मिलेगा।
आपको यहाँ पे अपने डिवाइस के हिसाब से ही Fastboot ROM को download करना है। अगर आप दूसरा कोई Fastboot ROM download करके अपने डिवाइस में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप नहीं कर सकते हैं। ऐसे में आपका डिवाइस जो है हार्ड ब्रेक भी हो सकता है। तो हमारा जो डिवाइस है Redmi Note 8, हम यहाँ पे सर्च करना है Redmi Note 8। तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे डिवाइस का लिस्ट है। तो सिंपली हम यहाँ पे पीसी पे है, तो जिसके लिए हम यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ का यूज़ करेंगे, यानी कि फाइंड टूल। तो यहाँ पे सर्च में आपको टाइप कर देना है Redmi Note 8। यहाँ पे जितने भी Redmi Note 8 word लिखा रहेगा वो सभी के सभी यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसमें से जो भी आपका रोम है उसे आपको इस तरह से क्लिक करके download कर लेना है। ध्यान रहे, जैसे ये क्लिक होगा download होगा, उसके बाद आपका जो वीपीएन कनेक्शन है उसे डिसेबल कर देना है। अगर आप डिसेबल नहीं करेंगे तो क्या होगा कि आपका जो download है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन रहेगा, यानी कि स्लो हो जाएगा। तो download में जैसे ये चला जाए तो आप अपना जो वीपीएन है उसे डिस्कनेक्ट ज़रूर कर दीजिएगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये download हो रहा है, तो हम यहाँ पे download नहीं करेंगे क्योंकि ये सिर्फ ट्यूटोरियल वीडियो है कि कैसे आपको इसे download करना है। अब बात करते हैं दूसरा मेथड। तो उसके लिए आपको गूगल में टाइप कर देना है xiaomi framework। जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ पे xiaomi framework जैसे आप टाइप किए, यहाँ पे आपके सामने ये पेज ओपन होगा। अब यहाँ पे देखिए टॉप में जो यहाँ पे वेबसाइट देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे xiaomi framework पे, यहाँ पे आपका न्यू पेज इस तरह का ओपन हो जाएगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पे बोल रहा था, यहाँ पे एडवांटेज और डिसएडवांटेज, तो डिसएडवांटेज के बारे में पहले बता देता हूँ। यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा ऐड देखने को मिलेगा, यही इसमें एक डिसएडवांटेज है। और बात रही इसके एडवांटेज का, तो इसमें आपको सभी Fastboot ROM देखने को मिल जाएगा, साथ में आपको बीटा अपडेट भी देखने को मिलेगा, उसके बाद यहाँ पे स्टेबल अपडेट भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो download करने के लिए सिंपली आपको करना क्या है, देखिए ऊपर में आपको एक डाउनलोड बटन देखने को मिल रहा है, डाउनलोड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे MIUI चॉइस कर लेना है। MIUI चॉइस कर लेने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है और थोड़ा सा वेट कीजिएगा। और यहाँ पे सभी डिवाइस का miui 12 और miui 12.5 का डाउनलोड लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ कि miui 12.5 का डाउनलोड लिंक उन सब डिवाइस को देखने को मिलेगा जिन सब डिवाइस में miui 12 सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारा डिवाइस देखने को मिलेगा, तो आपको सभी डिवाइस को देखने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो चाहिए यहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे टाइप कीजिएगा, आपके डिवाइस के लिए जितने सारे भी रोम रहेगा वो सभी के सभी आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे डाउनलोड लिंक मिल जाएगा, तो डाउनलोड लिंक पे क्लिक करना है और कुछ ऐड वगैरह देखना है और यहाँ पे क्लोज कर देना है। और यहाँ पे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे भी आपको दो डाउनलोड लिंक देखने को मिलेगा, वो भी हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, ऐड वगैरह चलता है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने कहा कि दो डाउनलोड लिंक देखने को मिलेगा।
यहाँ पे आपको देखिए एक जिप का जो ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इसे आपको डाउनलोड नहीं करना। ये स्टेबल रोम है जो आपके डिवाइस से अपडेट होगा। और जैसे कि मैं बोल रहा था कि आपको Fastboot ROM का जो एक्सटेंशन होता है टी जी जेड, इसे ही आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यही था आज के इस video में। आगे और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल को भी सिलेक्ट ज़रूर कर लीजिएगा वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। साथ में आप हमारे telegram group को भी ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हम वहाँ पर latest update आपके लिए सबसे पहले प्रोवाइड कर देते हैं। Thank you.